क्या आप भी अच्छे समय के इंतजार में बैठे हैं? कोई काम शुरू करने वाले हैं मगर इस इंतजार में बैठे हैं कि ऐसा होगा तब करूंगा, वैसा होगा तब करूंगा। फाइनेंस नहीं है, कैपिटल नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, सुविधाओं के इंतजार में बैठे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, भगवान भी उनका ही साथ देते हैं जो पहले कर्म करते हैं, कड़ी मेहनत करते हैं। सोचने से कुछ नहीं होता, सोच कर इंप्लीमेंट करना बहुत ज़रूरी है, एग्जीक्यूशन बहुत ज़रूरी है। चलिए मैं आपको एक कहानी सुनाता हूं जिसमें एक साधु महाराज इस इंतजार में बैठे रह गए कि भगवान आकर उनकी सहायता करेंगे। एक गांव में एक साधु महाराज रहते थे। वे एक पेड़ के नीचे बैठकर अपनी तपस्या करते रहते थे। साधु महाराज को भगवान पर बहुत भरोसा था। वे हमेशा भगवान की पूजा में लीन रहते थे, तपस्या में लीन रहते थे, ध्यान में लीन रहते थे। एक बार क्या हुआ, उस गांव में बाढ़ आ गई। बाढ़ बहुत ही भयंकर थी और सभी के घर पानी में डूब गए। अब लोग वहां से उस गांव को छोड़कर जाने लगे। तो किसी ने देखा कि साधु महाराज भी वहां बैठे हुए हैं और डूब जाएंगे, तो उस व्यक्ति ने साधु महाराज को कहा कि आप भी चलिए वरना यहीं डूब जाओगे। मगर साधु महाराज ने मना कर दिया। साधु महाराज ने कहा, मुझे मेरे भगवान पे पूरा भरोसा है, जब तक भगवान नहीं आएंगे मैं यहां से नहीं जाऊंगा। और वो आदमी साधु महाराज की ये बात सुनकर वहां से चला गया। अब बाढ़ और बढ़ने लग गई, पानी और ऊंचा हो गया। कुछ समय बाद नाव लेकर कुछ लोग वहां से आए। उन्होंने भी साधु महाराज को देखा और साधु महाराज को कहा कि महाराज आप हमारे साथ चलिए वरना यहीं डूब जाओगे। साधु महाराज फिर अडिग। साधु महाराज ने फिर उनसे यही कहा कि जब तक भगवान मुझे मेरी सहायता नहीं करेंगे तब तक मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा, मुझे मेरे भगवान पर पूरा भरोसा है। अब वो नाव वाले भी वहां से चले गए। अब कुछ समय बाद पानी और बढ़ा, सिर तक आ गया और पानी बढ़ने के साथ साथ बचाव दल भी वहां पे आने लगा और उसी बचाव दल में एक है, एक बंदा हेलीकॉप्टर के साथ आया साधु महाराज को बचाने के लिए। अब साधु महाराज जैसे ही वो हेलीकॉप्टर वाला बंदा उतर के साधु महाराज के पास गया, उसने कहा चलिए महाराज हेलीकॉप्टर में चलिए वरना आप यहीं डूब जाओगे। मगर साधु महाराज तो फिर जिद्दी। साधु महाराज ने कहा मुझे मेरे भगवान पर पूरा भरोसा है, मैं यहाँ से तब तक नहीं जाऊंगा जब तक भगवान खुद आकर मुझे नहीं लेके जाएंगे।
और इस जिद के कारण साधु महाराज वहीं रह गए और वो हेलीकॉप्टर वाला आदमी भी वहाँ से चला गया। अब कुछ समय बाद पानी और बढ़ा और साधु महाराज वहाँ डूब के मर गए। मरने के बाद साधु महाराज की आत्मा भगवान के पास पहुँची और भगवान के पास जाकर साधु महाराज ने भगवान से मिलते ही यही प्रश्न किया कि भगवान, मैंने आपकी इतनी तपस्या करी, इतना ध्यान किया, इतनी वैल्यू करी, लेकिन आपने मेरे साथ क्या किया? मुझे वहीं अकेला छोड़ दिया डूबने के लिए और देखो मैं डूब कर मर गया। फिर भगवान थोड़े मुस्कुराए और भगवान ने साधु महाराज से कहा कि मैं एक बार नहीं तीन तीन बार तुम्हारे पास गया था, मगर तुमने तीनों बार मना कर दिया। फिर मैं क्या करता? पहली बार मैं उस व्यक्ति के रूप में तुम्हारे पास गया था, लेकिन तुमने मना कर दिया। दूसरी बार मैं नाव के साथ जो लोग आए थे उनके साथ आया था, लेकिन तुमने उनको भी मना कर दिया। और तीसरी बार मैं हेलीकॉप्टर वाले लोगों के साथ आया था, लेकिन तुमने उनको भी मना कर दिया। अब फिर मैं क्या करता? जब तुमने अपना कर्म ही नहीं किया तो मैं तुम्हें कैसे बचाता? तो देखा दोस्तों, इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि पहले हमें अपने कर्मों को आगे रखना चाहिए, उसके बाद ही भगवान हमारी सहायता करते हैं। यदि आप ऐसे सोचोगे कि भगवान हमें पहले ही सब कुछ दे दें, उसके बाद हम कुछ करें, तो ऐसा कभी नहीं होता है। भगवान ने जब खुद यहाँ धरती पे अवतार लिया था तो उनको भी कर्म करने पड़े थे, उनको भी मेहनत करनी पड़ी थी, युद्ध की तैयारियाँ करनी पड़ी थी। ऐसे नहीं कि मैं भगवान हूँ, मैं तो सीधा रावण को मार दूँगा, ऐसा नहीं है। उन्होंने भी मेहनत करी थी, कर्म करे थे, इकट्ठी करी थी शक्तियाँ, तब जाके उन्होंने वो लड़ाइयाँ लड़ी। तो आप क्यों इंतज़ार में बैठे हैं? आप भी अपनी तैयारियाँ पूरी रखें, जिस दिन मौका मिलेगा उसको मौके को अपने हाथ से जाने मत दीजिए और अपनी पूरी तैयारी रखते हुए कामयाब होइए। किसी चीज़ का इंतज़ार मत करिए। ऐसा मत सोचिए कि ये होगा तो मैं ये काम करूँगा, ये होगा तो मैं ये काम करूँगा। आप शुरू तो करिए, फिर धीरे धीरे अपने आप रास्ते खुलते जाते हैं। परेशानी आएंगी, लेकिन आप उन परेशानियों का सोल्यूशन निकालोगे तो एक्सपीरियंस अपने आप होगा। किसी चीज़ का इंतज़ार मत करिए, एग्जीक्यूट करिए, एग्जीक्यूशन से ही आपका काम होगा। तो इसी बात पर आज के लिए विदा लेते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।